अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ेंगे इनडायरेक्ट रजिस्टर Addressing Mode के बारे में। तो मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद लुकमान अकरम। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Indirect addressing mode. Register contain address of operand rather than operand itself. इसके अंदर जो आ, मतलब कि मैंने आपको बताया ना कि जो हमारी इंस्ट्रक्शन होती है तो हमने उसको दो फील्ड में डिवाइड कर देते हैं, एक ऑप कोड में और एक ऑपरेंड में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऑपरेंड वाली फील्ड में ऑपरेंड नहीं होगा, ऑपरेंड वाली फील्ड में क्या होगा, ऑपरेंड का एड्रेस होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, मैंने एड्रेस रख दिया आर वन को रजिस्टर है, ठीक है। तो आर वन जब मैं रजिस्टर में जाऊँगा, ठीक है, तो वहाँ पे मुझे एक मेमोरी का एड्रेस मिलेगा। मैं जब उस मेमोरी के एड्रेस पे जाऊँगा तो आगे से मुझे वो ऑपरेंड मिलेगा। तो ये इस तरह करके ए, मतलब कि इसमें वर्किंग होती है। तो इसमें कंपटीशन ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, क्योंकि पहले तो हम ये था, हम डायरेक्ट रजिस्टर में आते तो हमें ऑपरेंड मिल जाता था, पर लेकिन यहाँ पे हमें एड्रेस मिलेगा, ठीक है। हम पहले रजिस्टर में आएंगे, फिर हम मेन मेमोरी में जाएंगे, तो इसमें क्या कंपटीशन ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। हम यहाँ पे मेमोरी का एड्रेस भी रख सकते थे, पर क्या हो सकता है, मेमोरी का एड्रेस बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो बड़ा होगा तो क्या होगा, इंस्ट्रक्शन के जो साइज़ है वो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम इंस्ट्रक्शन का सेट रजिस्टर में रखेंगे, फिर रजिस्टर का जो एड्रेस है वो हम रख देंगे उधर ऑपरेंड में। तो इस तरह करके इसकी वर्किंग होती है, ठीक है। तो मैंने आगे ये एग्जांपल भी सॉल्व की है। देखें, मैंने कहा लोड करो आर वन को। अब वो आर वन पे आएगा तो जब अकोमुलेटर उसको लोड करेगा तो वो आर वन में आएगा तो आर वन नहीं लोड होगा, आर वन आगे पॉइंट कर रहा होगा मेमोरी को, ठीक है। फिर वो मेमोरी में जाएगा, फिर वहाँ से उसको मतलब ऑपरेंड मिलेगा। इसी तरह मैंने एक और एग्जांपल की ऐड आर वन और are to. अब आपको लग रहा होगा कि मैं यहाँ पे आ, मतलब कि आर वन और are to को ऐड करूँगा, ऐसे नहीं होगा। मैं जो आर वन are to है ना, are to को जो उसकी मेमोरी में लोकेशन है, मतलब रजिस्टर से मेमोरी में जाऊँगा, फिर वहाँ से उसको लोड करूँगा। तो इस तरह करके मैं उन दोनों को प्लस करके फिर आर वन में सेव कर दूँगा, ठीक है। तो इसमें ये हम क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि आप देखें, अब एक फॉर एग्जांपल कोई किसी मेमोरी का साइज़ है सिक्सटी फोर के इंटू सिक्सटीन, तो ये पावर बन, ये टू पावर सिक्सटीन बनती है, ठीक है। मतलब कि सोलह बिट्स का एक कोई एड्रेस ही होगा सोलह बिट्स का, उसको हम मतलब ऑपरेंड वाली फील्ड में रखेंगे तो इंस्ट्रक्शन का साइज़ बड़ा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, हम ये जो सिक्सटीन बिट्स का कोड है, मतलब कि एड्रेस है कोई भी मेमोरी का, इसको हम रखेंगे रजिस्टर में। तो फॉर एग्जांपल मैं कोई सिक्सटीन रजिस्टर मेरे पास हैं, तो आ, मतलब कि फोर बिट्स यूज़ होती हैं, तो मैं फिर उस वो जो फोर बिट्स हैं उसको मैं रख दूंगा ऑपरेंड की जगह। तो इसमें क्या होगा कि हमारी जो कंपटीशन वो ज़्यादा हो जाएगी, पर लेकिन क्या हमारी इंस्ट्रक्शन का साइज़ छोटा रहेगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।